Hello friend, welcome to our YouTube channel Parikshayaan Academy. दोस्तों, हम लोग केवीएस प्रीवियस के पेपर को देख रहे हैं। हमारा एक के बाद एक होता चला जा रहा है। आज हम लोग देखेंगे उसके बाद के अच्छे अच्छे क्वेश्चन को और उसका एनालाइज करेंगे। दोस्तों, जो क्वेश्चन आ रहा है, जो क्वेश्चन हुए हैं, उससे हमको ये मालूम होगा कि एग्जाम का पैटर्न क्या है और किस बेस पर किस किस स्टेप तक और कितना मतलब क्वेश्चन का लेवल है वो हमको मालूम हो जाएगा। उस आधार पर हम अपनी तैयारी को और बेहतर करेंगे। चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज का हमारा क्वेश्चन। ये हमारा KVS REASONING का प्रीवियस का क्वेश्चन है। चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। निर्देश दिया हुआ है पहला, इसमें क्या कह रहा है, इन प्रश्नों में पहले दो कथन क और ख तथा इनके बाद दो निष्कर्ष एक और दो दिए हैं। दोनों कथनों को सही माने भले ही वे आपको आमतौर पर ज्ञात तथ्यों से भिन्न लगते हो। फैसला करें कि दिए गए कथनों में कौन सा दिया गया निष्कर्ष निश्चित तौर पर निकलता है। अपना उत्तर निम्नलिखित रूप से अंकित करें। पहला क्या होगा, यदि ना तो एक ना ही दो। दूसरा होगा यदि केवल दो निकलता हो, यदि केवल एक, और अगला है यदि एक और दो दोनों निकलता है। दोस्तों ये हमारा क्वेश्चन नंबर एक और दो, एक से लेकर के तीन तक होगा। चलिए देखते हैं। पहला क्वेश्चन है दोस्तों, कथन क्या कहा है, कथन निष्कर्ष से क्वेश्चन है। पहला कथन क्या कहा है, कथन है यदि प्याज के उत्पादन में कमी है तो प्याज की कीमत बढ़ेगी। प्याज की कीमत बढ़ रही है। देखिए दो हमारा कथन है। अब निष्कर्ष में देखते हैं निष्कर्ष क्या कह रहा है। प्याज के उत्पादन में कमी है, प्याज का निर्यात किया गया था। दोस्तों इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, आप देखिए हमारा कथन क्या था, यदि प्याज के उत्पादन में कमी है तो प्याज की कीमत बढ़ेगी। दोस्तों सही बात है, अगर हमारे डिमांड के ऊपर डिपेंड करता है, डिमांड ज्यादा हो जाएगी तो हमारा क्या होगा, रेट ऑटोमेटिक बढ़ जाएगा। तो ये तो सही है। प्याज की कीमत बढ़ गई, ये तो कुछ नहीं कर रहा। निष्कर्ष देखिए, ये दो, दो हमारा कथन के आधार पर निष्कर्ष करता है, प्याज के उत्पादन में कमी है। हाँ दोस्तों, क्योंकि कमी है, कमी के कारण ही क्या हो रहा है, जब हम किसी की कमी को पूरी नहीं कर पाएंगे तो क्या हो जाएगा, रेट ऑटोमेटिक बढ़ जाएगा, उत्पादन कम होगा तो रेट ऑटोमेटिक बढ़ जाएगा। ये तो सही है। प्याज का निर्यात किया गया था नहीं, इसमें देखिए दोस्तों सही क्या है, एक हो जाएगा। हमारा किस ऑप्शन में है, ऑप्शन सी, यदि केवल एक निकलता है तो यही क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगला देखते हैं, कथन क्या कह रहा है, यदि सभी खिलाड़ी अपनी पूरी क्षमता से खेले तो हम मैच जीत जाएंगे। हमने मैच जीत लिया है। निष्कर्ष क्या है, सभी खिलाड़ी अपनी पूरी क्षमता से खेले। हाँ, अगर अपनी क्षमता से खेलेंगे तो मैच जीत जाएंगे। कुछ खिलाड़ी अपनी पूरी क्षमता से नहीं खेले। दोस्तों ये तो निगेटिव पॉइंट होगा, ये इसमें नहीं आएगा। अब इसका भी देखिए सही सही क्या हो रहा है, पहले ही सही हो रहा है। ऑप्शन क्या है हमारा, तीसरा, यदि केवल एक निकलता है, इसका भी क्या हो जाएगा, पहला तीसरा जो है सही हो जाएगा, ऑप्शन सी। अगला कथन देखते हैं, कुछ कारोबारी धनी है। इसको देख लेते हैं हम लोग। ये है कारोबारी इसमें से धनी है कुछ लोग। उसके बाद है सोनम धनी है, सोनम इसमें आ जाएंगे, मान लो सोनम है, ये सोनम क्या है, धनी है। आगे देखते हैं निष्कर्ष क्या कह रहा है, सोनम एक कारोबारी है, सोनम की एक बड़ी फर्म है। इससे संबंध में कुछ कहा नहीं गया है, उस आधार पर देखिए दोस्तों दोनों कथन हमारा गलत होगा, ये भी गलत होगा, ये भी गलत होगा, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, यदि एक और दो दोनों निकलते हैं तो अब यदि ना तो एक ना ही दो, दो दोस्तों दोनों हमारा गलत हो जाएगा, तो ऑप्शन जो एक क्या हो जाएगा, यदि ना तो एक ना ही दो हो, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए। अगला लेते हैं, राजेश का परिचय कराते हुए नेहा ने कहा इसके भाई के पिता मेरे दादा के इकलौते बेटे हैं, नेहा का राजेश से क्या रिश्ता है। दोस्तों ब्लड रिलेशन से क्वेश्चन है, चलिए उसको हम लोग देख लेते हैं। ये है नेहा, नेहा ने राजेश का परिचय कराते हुए नेहा ने कहा, ये मान लीजिए राजेश हो गए, क्या कहा, इसके भाई के पिता, राजेश के जो भाई हैं के पिता, मतलब दोनों के पिता एक ही होंगे, ठीक है, मेरे दादा के इकलौते बेटे हैं। इकलौते बेटे, इसका मतलब क्या होगा, ये भी उनकी बेटी ही हुई, इनके जो दादा है ये जो मान लो हो गए ग्रैंडफादर, ये इनके बेटे होंगे और इनके ये बेटे होंगे, तो ये क्या हो गई, इनकी बेटी ही हो गई। चलिए आगे क्या कहते हैं, नेहा का राजेश से क्या संबंध है, ये पूछा हुआ नेहा का राजेश से, तो नेहा और राजेश क्या हो गए, भाई बहन हो गए, तो हमारा ऑप्शन जो दोस्तों क्या हो जाएगा, सी जो होगा वो सही हो जाएगा। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन, राम की आयु पिछले वर्ष एक संख्या का वर्ग थी और अगले वर्ष वह एक संख्या का घन हो जाएगी, उसकी आयु को फिर से एक संख्या का घन हो जाने के लिए उसे कितना और इंतजार करना पड़ेगा। दोस्तों हम लोग पहले देख लेते हैं कि हमारा वर्ग करने पर और घन करने पर दोनों के बीच में अंतर एक का कब होगा। देखिए अगर हम एक का कर, दो का करेंगे, एक में तो कुछ होगा नहीं, दो में करेंगे चार होगा, आठ होगा, अंतर हमारा ज्यादा हो जाएगा। तीन करेंगे नौ होगा, चार और तीन करेंगे नौ होगा और तीन करेंगे सत्ताईस होगा, ज्यादा हो जाएगा। चार कर रहे हैं सोलह सत्ताईस, पांच कर रहे हैं पच्चीस और सत्ताईस। दोस्तों पांच अगर पच्चीस और सत्ताईस कर रहे हैं तो पांच का वर्ग ये कितना होगा पच्चीस, और इधर कितना करेंगे तीन का घन तो ये हो जाएगा सत्ताईस, तो ये हो जाएगा पच्चीस और ये हो जाएगा सत्ताईस। अब देखिए इसमें कहा क्या गया है, राम की आयु पिछले वर्ष एक संख्या का वर्ग था, मतलब अगर हम यहां पर छब्बीस कर लेते हैं, छब्बीस का एक कितना होगा, ये माइनस पिछले वर्ष कितना था पच्चीस वर्ष था। आगे कहा है एक संख्या का वर्ग थी और अगले वर्ष वह संख्या का घन हो जाएगी, अगले वर्ष क्या हो जाएगी, वो संख्या का घन हो जाएगी, यहां पर प्लस वन मान लीजिए।
उसकी आयु को फिर से एक संख्या का घन हो जाने के लिए उसे कितना इंतजार और करना पड़ा। मतलब उसकी क्या है, एज क्या है, एक्स बराबर मान लेते हैं 26 साल है। अब ये हमारा अगला साल तीन है, तीन के बाद अगर हम चार का घन करेंगे तो चार का घन क्या होता है, चौसठ। चौसठ से माइनस कर देंगे, हमारा आंसर हो जाएगा चौसठ माइनस छब्बीस, चौदह में छह जाएगा आठ, ये हो जाएगा पांच में से दो जाएगा तीन, तो कितना हो जाएगा अड़तीस साल बाद क्या होगा, फिर से वो घन हो जाएगा। हमारा ऑप्शन देखिए ए ही दोस्तों करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। <clears throat> एक पार्टी में प्रत्येक मौजूद व्यक्ति प्रत्येक अन्य व्यक्ति से हाथ मिलाता है। यदि कुल मिलाकर 105 बार हाथ मिलाए गए तो पार्टी में कितने व्यक्ति मौजूद थे? माना व्यक्ति बराबर x। इसका दोस्तों फार्मूला होता है n n n minus one by two बराबर कुल कितनी बार हाथ मिलाया गया है, मतलब कि कुल संख्या, कुल संख्या किसकी, हाथ मिलाने की। अब देख लेते हैं n हमें ज्ञात करना है, n n minus one by two बराबर कुल संख्या कितनी है, 105 बार हाथ मिलाया गया है, बराबर 105 के। ये हो जाएगा n का गुणा करेंगे n स्क्वायर माइनस एन बराबर, ये क्रॉस मल्टीप्लाई होकर के कितना हो जाएगा 210, n square minus n minus 210 बराबर जीरो के। ये हमारा क्या हो जाएगा द्विघात समीकरण। इसके दो पद को निकालना है, इसका दो संख्या ऐसी लेना है जिसका गुणा करने पर 210 आए और जोड़ने घटाने पर क्या आए, एक आए। तो अगर हम पंद्रह पंद्रह गुणे चौदह करेंगे, पंद्रह गुणे चौदह, चौदह पंच सत्तर, चौदह के चौदह सात इक्कीस, दो सौ दस हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पे करेंगे एन स्क्वायर पंद्रह एक्स चौदह पंद्रह एन चौदह एन माइनस दो सौ दस बराबर जीरो के। अब देखिए पंद्रह में से चौदह घटाएंगे एक हो जाएगा, इसका गुणा करेंगे प्लस माइनस माइनस हो जाएगा और गुणा करेंगे दो सौ दस हो जाएगा। इसमें से कॉमन करते हैं एन को, बचेगा क्या एन माइनस पंद्रह, यहाँ प्लस चौदह को कॉमन करेंगे क्या बचेगा एन माइनस चौदह का भाग देंगे दो सौ दस में तो कितना हो जाएगा पंद्रह बार में जाएगा, कितना हो जाएगा जीरो। एन माइनस पंद्रह और एन प्लस चौदह बराबर जीरो के, एन माइनस पंद्रह बराबर जीरो, तो एन बराबर क्या हो जाएगा पंद्रह, एन के दो मान आएंगे दोस्तों, एन प्लस चौदह बराबर जीरो, एन बराबर माइनस चौदह के। अब देखिए इसमें कौन सा ऑप्शन आ रहा है, एन बराबर पंद्रह आया है और एन बराबर माइनस चौदह, तो माइनस वाला तो होगा नहीं, तो हमारा दोस्तों ऑप्शन जो ए है वो करेक्ट हो जाएगा। कितना आएगा एन बराबर चौदह, मतलब चौदह व्यक्ति कुल मौजूद थे। अगला क्वेश्चन देखते हैं। किसी कतार में मैं आखिरी व्यक्ति हूं जबकि मेरा दोस्त आगे से सातवां है। यदि मेरे और मेरे दोस्त के ठीक बीच खड़ा व्यक्ति आगे से तेईसवें स्थान पर है तो कतार में मेरा स्थान क्या है? चलिए दोस्तों देख लेते हैं इस क्वेश्चन को। ये है लास्ट पोजीशन पर जिसकी बात हो रही है, वही हमको ज्ञात करना है। और अगला क्या, उनका जो दोस्त है सातवें स्थान पर है आगे से, उनका जो फ्रेंड है, मान लीजिए इनका नाम मान लेते हैं एक्स। यदि मेरे और मेरे दोस्त के ठीक बीच खड़ा व्यक्ति आगे से तेईसवें स्थान पर है, मतलब कि ये दोनों के बीच में भी है और आगे से तेईसवें स्थान पर है। कितने स्थान पर है? तेईसवें स्थान पर, और दोनों लोग के बीच में भी है। अब देखिए दोनों का अंतर कितना होगा, तेईस माइनस सात करेंगे सोलह, दोनों के बीच में सोलह हो जाएगा, लेकिन यहाँ पे कितना हो जाएगा पंद्रह। और तो अगर दोनों के बीच की दूरी कितनी है बराबर है, पंद्रह ये हो जाएगा, पंद्रह ये हो जाएगा, और यहां तक सात हो जाएगा। चलिए हम लोग जोड़ लेते हैं टोटल कितना होगा, पंद्रह प्लस पंद्रह, एक दो तीन, और इधर हो जाएगा छह, तो हो जाएगा पंद्रह पंद्रह तीस, तीन तैतीस, यहाँ मान लीजिए छह हो जाएगा ना, पंद्रह पंद्रह तीस, छह छत्तीस, सैंतीस, अड़तीस और एक उनतालीस। टोटल कितने लोग होते हैं? उनतालीस लोग। हमारे इतने किस ऑप्शन में दोस्तों, तो ऑप्शन डी दोस्तों ये क्या होगा, करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। यदि कूट भाषा, किसी कूट भाषा में ये लिखा हुआ है T H R I V S को S I U H R D U लिखा जाता है, तो उसी कूट में सोलफुल को क्या लिखा जाएगा? चलिए दोस्तों इसको देख लेते हैं। T H R I V E S, इसको क्या लिख रहे हैं, S I U H R D U. देखिए क्रॉस मल्टीप्लाई आर के बाद एस आया, टी के बाद यू आ रहा है और एच आई, मतलब कि क्या है, प्लस वन का क्या हो रहा है, क्रॉस हो रहा है। इसमें देखेंगे आई एच आई, यहाँ माइनस वन, उसके बाद यू वी, देखिए यहाँ पे उल्टा हो रहा है, यहाँ पे क्या होगा आर एस और डी ई, यहाँ पे माइनस वन। ठीक है, अब इसके आधार पर इसको हम लोग कर लेते हैं S I U H R D U, soulful को बताना ना, S O U L F U L, soulful को बताना है। अब देखिए आर का कि इसका एक प्लस हो गया, एस का हो जाएगा टी, यू का हो जाएगा वी और एच आई, तो ओ का हो जाएगा पी। वी पी टी हमारा किस ऑप्शन में है दोस्तों, देखिए यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है, इसका मतलब ये दोनों गलत हो गया। आगे देखते हैं, L H I J R A I H I, तो हो जाएगा ओ पी क्यू के, यहाँ पे के एल हो गया। अब यहाँ पे देखिए माइनस वन किया गया है तो माइनस वन कर लेंगे, तो एल का क्या हो जाएगा के, और एफ का हो जाएगा ई, टी इसका हो जाएगा टी। अब देखते हैं V P T K K T E, V P P V P T K K T. दोस्तों हमारा पहला ही देखिए सही हो जाएगा, ये पहला ही ऑप्शन दोस्तों हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, क्या हो जाएगा V P T K K T E, हमारा पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। मोहन दक्षिण दिशा में 30 मीटर चला, फिर बाईं ओर मुड़ा और 15 मीटर चला, इसके बाद वह दाईं ओर मुड़ा 20 मीटर चला, फिर वह दोबारा दाईं ओर मुड़ा और 15 मीटर चला। चलना शुरू करने के स्थान से अब वह कितनी दूरी पर है, वही बताना है दोस्तों। चलिए, ये है मोहन, मोहन कहाँ है, दक्षिण दिशा में 30 मीटर चले हैं। चलिए दक्षिण दिशा में 30 मीटर चले, फिर वह बाईं ओर मुड़े और 15 मीटर चले, ये मुड़े हैं, यहाँ पर चले हैं 15 मीटर। उसके बाद दाईं ओर मुड़े हैं 20 मीटर चले हैं, ये हो गया 20 मीटर। फिर दोबारा दाईं ओर मुड़े, अब देखिए दाएँ इस साइड होगा, ठीक है, हाँ, तो दाईं ओर मुड़े और 15 मीटर चले, ठीक है, 15 मीटर ये चल रही है। चलना शुरू करने के स्थान से अब वह कितनी दूरी पर है, मान लीजिए ये ए है, बी, सी, डी और ई, तो ए और ई के बीच की दूरी पता पूछना है, कुल दूरी, तो इसमें क्या हो जाएगा, सी डी बराबर 20 मीटर है, तो सी डी बराबर किसके हो जाएगा, बी ई के बराबर 20 मीटर के। इसका मतलब ये दूरी भी हमारी कितनी हो जाएगी, 20 मीटर। जब ये 20 मीटर और 15 मीटर मूल कितना हो जाएगा, ए ई बराबर 20 और ये टोटल कितना था, 30 था, 20 और 30 टोटल दूरी कितनी थी ये वाली 30 और 20 कितना हो जाएगा, 50 मीटर। तो यही पूछा था क्वेश्चन में, यही 50 मीटर क्या होगा, सही होगा। हमारा ऑप्शन बी दोस्तों सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। नीचे दी गई अक्षर श्रृंखला में अगला अक्षर कौन सा होना चाहिए, क्या दिया हुआ है, P Q R S T, A B C D E, P Q R S A B C D E, P Q R S A B C D. इसके बाद पी क्यू के बाद क्या आएगा, देखिए दोस्तों पहले क्या है, 5 था, फिर 4 हुआ, फिर 3 हुआ, अब क्या हो गया, 2 हो गया। पहले क्या था, 1 2 3 4 5 था, फिर 4, अब इसमें कितना था, 3, अब इसके बाद क्या हो जाएगा, पी क्यू आर, इसमें क्या जोड़ देंगे, सिर्फ आर। तो हमारा दोस्तों ऑप्शन जो ए है वही क्या होगा, करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। किसी कूट भाषा में हाउ कैन यू गो को जा डा का पा, कहा जाता है। Can you come here, can you come here को ना क स ज और कम एंड गो को र स पा लिखा जाता है। इस भाषा में हेयर को क्या लिखा जाएगा वही पूछा है दोस्तों। अब देख लेते हैं हेयर कहां पर है। हेयर दोस्तों यहां पर है, इसी में से इसका आंसर है, लेकिन अभी हमको पता नहीं कौन सा है। न क सा जा में से चार में से है। देख लेते हैं इसमें कौन सा वर्ड कॉमन हो रहा है। यू, देखिए यू यहां पर भी है, यू यहां पर भी है, और कैन है, कैन है, मतलब दो वर्ड जो है इसमें कॉमन होंगे वही कट जाएंगे। तो यहाँ पे देखिए जा है तो जा कट गया, और उसके बाद का है, इसका मतलब दो इसमें कट गया, बचा क्या, ना या सा। आगे देखते हैं कम, कम बचा हुआ है, कम देखिए यहां पर है। अब इसमें देखिए कौन सा कॉमन हो रहा है, ना सा में, ना सा, यहाँ पे देखिए सा कॉमन हो गया तो ये सा भी कट गया। हमारा देखिए हेयर का आंसर क्या हो जाएगा, ना। ऑप्शन बी दोस्तों क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। 40 बच्चों की एक कतार में आर दाएं सिरे से 11वें स्थान पर है और आर तथा एम के बीच 15 बच्चे हैं। कतार के बाएं सिरे से एम किस स्थान पर है? चलिए इसको कर लेते हैं। 40 बच्चों की ये कतार है और आर दाएं सिरे से 11वें स्थान पर है, मतलब दाएं सिरे से यहां से 11वें स्थान पर है आर, और आर तथा एम के बीच 15 बच्चे हैं। आर तथा एम के बीच में कितने बच्चे हैं, 15। अब देखिए इधर तो जाएंगे नहीं, आएंगे इधर ही, मतलब कि इसके बीच में 15 बच्चे हैं तो ये हो जाएंगे 15 बच्चे, मान लो यहां पर हो गए 15 11 26, तो ये 27 हो जाएगा टोटल। कतार के बाएं सिरे से एम किस स्थान पर है? कतार के बाएं सिरे, इस सिरे से पूछा हुआ है। टोटल देखिए यहां तक 27 हो गए और ये 13, टोटल यहाँ पे कितने बच्चे बचेंगे, 13 बचेंगे। 13 और एक उनको भी जोड़ लेंगे, एम वाले को भी, एम को भी, तो 13 और एक कितना हो जाएगा, 14 हो जाएगा। कितने स्थान पर है, बाएं से 14वें स्थान पर है। ऑप्शन ए दोस्तों ये क्या हो जाएगा, करेक्ट होगा। अगला देखते हैं, पी क्यू आर एस और टी में हर एक की लंबाई अलग अलग है। क्यू टी से नाटा है और एस पी तथा क्यू से नाटा है, इनमें से सबसे नाटा कौन है वही बताना है। आर एस पी या आंकड़े अपर्याप्त हैं। चलिए देख लेते हैं पहला क्या कहा है, क्यू जो है टी से नाटा है तो T is greater than P क्यों हो जाएगा। एस पी तथा क्यू से नाटा है। अब देखिए एस की स्थिति, एस जो है मान लो एस यहां अगर करते हैं, पी तथा क्यू, ये पी हो गए और ये मान लो क्यू, लेकिन इनकी स्थिति नहीं बताया किस प्लेस पर है, आगे एक स्टेटमेंट कंप्लीट नहीं है। इनमें से कौन सबसे नाटा है। अब दोस्तों अगर ये हमको पता होता कि ये किस स्थिति पर है तब हम जान पाते हैं, लेकिन ये क्या है, हमारे जो डाटा है क्या है पूरे कंप्लीट नहीं है। तो अब देखिए आर एस पी, अब कुछ बता नहीं सकते कौन है आगे, कौन छोटा है, कौन बड़ा है। तो हमारा दोस्तों क्या हो जाएगा, आंकड़े अपर्याप्त है। जब इस प्रकार के क्वेश्चन होंगे जिसमें क्या होगा, आंकड़े पूरे नहीं दिए रहेंगे तो क्या लिखेंगे, आंकड़े अपर्याप्त है, तो उसका ऑप्शन डी क्या होगा, सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किसी कूट भाषा में कॉन्क्वेर को N M B R Q T लिखा जाता है, इसी कूट भाषा में स्टीमर को क्या लिखा जाएगा? चलिए इसको भी देख लेते हैं। कॉन्क्वेर को M N B R Q D T. देखिए दोस्तों जैसे अभी पिछला किया तो वैसे ये भी है। एम का देखिए क्या होगा, एन, बी का हो जाएगा सी, एन का हो जाएगा ओ, माइनस वन, ठीक है, आर क्यू आर। अब देखिए यहाँ पे क्या है, प्लस वन, यहाँ प्लस वन हो रहा है। अब यहाँ पर भी देखिए टी का क्या हो जाएगा, यू और क्यू आर डी ई, यहाँ पर भी क्या होगा, माइनस वन। इसके पहले वाले में प्लस वन था, फिर माइनस वन था, लेकिन यहाँ पे माइनस वन, प्लस वन और माइनस वन। अब देखिए इसको देख लेते हैं, इसको भी स्टीमर एम ई आर, ये हो जाएगा D R R S T, S होगा डी एस और एस का हो जाएगा T S R R D S R हमारा किस ऑप्शन में है, डी एस आर, देखिए डी आर एस ये गलत हो जाएगा, डी एस आर ये भी है, डी एस आर। अब देखिए तीन ऑप्शन में कौन सही होगा, आगे देख लेते हैं। क्यू के बाद आर, ए के बाद हो जाएगा बी, ए के बाद बी, देखिए ये सही है, ये ये भी गलत हो गया। एम एल हो जाएगा, एम का L R P Q, Q हो जाएगा और इसका हो जाएगा D, Q D L, Q D L. दोस्तों हमारा क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी जो होगा वो क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा, D S R B Q D L. अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, यदि भाग का अर्थ है प्लस, माइनस का अर्थ है गुणा, प्लस का अर्थ है माइनस और इनटू का अर्थ है डिवाइड, तो 14 माइनस चार गुणे सात भागे बारह प्लस आठ का मान क्या होगा? चलिए दोस्तों इसको हम लोग देख लेते हैं। चौदह चार सात बारह और आठ, माइनस का अर्थ क्या है, गुणा। देखिए माइनस का अर्थ क्या है, गुणा, यहाँ पे गुणा कर लेते हैं। गुणा का अर्थ क्या है, भाग, गुणे के स्थान पर भाग कर लेते हैं। उसके बाद है भाग के स्थान पर क्या होगा, प्लस, भाग के स्थान पर क्या हो जाएगा, प्लस, और प्लस के स्थान पर क्या हो जाएगा, माइनस। अब इसको सॉल्व कर लेंगे, हमारा आंसर हो जाएगा। पहले भाग करेंगे तो क्या करेंगे, चौदह गुणे चार बटे सात प्लस बारह माइनस आठ, सात दूनी चौदह, दो चौक आठ प्लस बारह माइनस आठ, तो बारह आठ बीस हो जाएगा, बीस माइनस आठ बराबर कितना हो जाएगा? बारह। हमारा आंसर कितना होगा दोस्तों? बारह। ऑप्शन बी दोस्तों करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह है, इन प्रश्नों के उत्तर देने के लिए नीचे दी गई व्यवस्था पर ध्यान से अध्ययन करें। कि दोस्तों ये दिया हुआ है, निम्नलिखित में से दाएँ सिरे से पंद्रहवें स्थान के बाईं ओर तीसरे स्थान पर कौन है? दोस्तों पंद्रहवें स्थान के बाईं ओर तीसरा, मतलब क्या करेंगे, पंद्रह प्लस तीन करेंगे तो बताना होगा अट्ठारहवां स्थान पर कौन है। बस वही काउंट कर लेते हैं दाएँ सिरे से, एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अट्ठारह। दोस्तों क्या हो जाएगा हमारा पाँच जो है वो अट्ठारहवें स्थान पर है। अगर देखिए अपोजिट पूछता है तो प्लस करेंगे, अगर सेम से पूछेगा क्या करेंगे, माइनस करेंगे। यहाँ पे क्या पूछा था, पहला दाया था दूसरा बाया था, तो क्या करेंगे माइनस प्लस कर देंगे। अगर वही दाया दाया पूछा तो क्या करते हैं, माइनस करते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी पांच। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उपयुक्त व्यवस्था में ऐसे कितने व्यंजन वर्ण हैं जिनके ठीक बाद एक सम संख्या और ठीक पहले एक प्रतीक चिन्ह है। अब देखते हैं प्रतीक चिन्ह के पहले एक सम प्रतीक चिन्ह के पहले एक सम संख्या और बाद में एक व्यंजन वर्ण है। अब प्रतीक चिन्ह के पहले एक सम संख्या यहाँ पर भी नहीं है, प्रतीक चिन्ह के पहले एक सम संख्या नहीं, यहाँ पर भी देखिए विषम संख्या है, यहाँ पर संख्या ही नहीं है, यहाँ पर भी क्या है, कोई भी नहीं है। दोस्तों कोई भी नहीं है, हमारा क्या हो जाएगा, कोई नहीं। ऑप्शन ए दोस्तों क्या होगा, करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उपयुक्त व्यवस्था के आधार पर निम्नलिखित श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह की जगह पर आना चाहिए, इसके स्थान पर क्या आना चाहिए। इसके बाद का पद पी एम थ्री, इसका मतलब क्या है, पी लिया गया है, फिर एम लिया गया है और एक गैप करके इसको किया, मतलब कि फर्स्ट पर ये है, सेकंड पर ये और थर्ड एक गैप करके ये हो गया। उसके बाद है ए एस एल, उसके बाद देखिए ये हो गया पी एम थ्री, इसको गैप कर, कर दिया गया है, एक को cut, A S L, A S L हो गया, ठीक है। उसके बाद Z at the rate hash, Z इसको कट किया गया, Z at the rate hash ये हो गया। अगला पूछा हुआ है, अब देखिए एक गैप करेंगे हम क्या करेंगे, सेवन यू और एट, क्या हो जाएगा, सेवन यू और एट, एक गैप कर देंगे, ये हमारा क्या होगा, आंसर हो जाएगा। ऑप्शन सी दोस्तों यही करेक्ट हो जाएगा। अगला देखते हैं, उपयुक्त व्यवस्था में अपने स्थान के आधार पर निम्नलिखित पाँच में से चार एक निश्चित अर्थ में, अर्थ में एक जैसे हैं और इसलिए एक समूह बनाते हैं। इनमें से कौन सा उस समूह में नहीं आता है, ये हमारे ऑप्शन दिए हुए हैं, कौन सा इस समूह में नहीं आता है वही देखना है। ए फोर स्टार, अब देखिए दोस्तों ए है, ए फोर उसके बाद स्टार किया गया। जैसे पिछला क्वेश्चन जो था उसका जस्ट अपोजिट ये है, उसके आधार पर यह बताया गया है। उसके बाद क्या है, टी बी वाई। अब देखिए हमारा टी कहाँ है, टी ये है, बी ये है और वाई है, मतलब पहले उसके पहले इधर आना है, यहां से ऐसे और फिर इस तरह से, ठीक है। जबकि इसमें क्या किया था, पहले ऐसे आए थे और फिर यहां से ऐसे आए थे। अब आगे देखते हैं नौ I W. अब देखिए नौ कहाँ है, ये नौ हो गया, आई हो गया और फिर डब्ल्यू, इस तरह से हुआ है। और V five U, V V five और यू. दोस्तों देखिए हमारा ये और ये और ये तीनों तो सेम हो जा रहा है, लेकिन ए फोर टी हमारा क्या हो जा रहा है, पहले तो अपोजिट हो जा रहा है, तो हमारा यही दोस्तों क्या हो जाएगा, विषम पूछा हुआ है तो विषम हमारा दोस्तों ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर बीस है, उपयुक्त व्यवस्था में ऐसी कितनी संख्याएं हैं जिनके प्रत्येक के ठीक बाद एक स्वर वर्ण आता है और ठीक पहले एक व्यंजन, मतलब पहले एक क्या आएगा हमारा कॉन्सोनेंट आएगा, उसके बाद कोई संख्या आएगी, उसके बाद क्या आएगा एक हमारा स्वर आएगा। देख लेते हैं पहले क्या है, व्यवस्था में ऐसी कितनी संख्या है। संख्या देखते हैं, संख्या के पहले, संख्या के पहले क्या है हमारा कोई व्यंजन आना चाहिए और उसके बाद स्वर आना चाहिए। व्यंजन है स्वर नहीं है। अब देखिए संख्या है लेकिन स्वर है, स्वर के बाद व्यंजन है पहले, लेकिन यहाँ पे क्या पूछा है, पहले व्यंजन होना चाहिए उसके बाद स्वर, तो ये तो नहीं होगा। फिर संख्या के पहले व्यंजन है लेकिन स्वर नहीं है, यहाँ पर भी नहीं होगा। यहाँ पर देखते हैं उसके पहले एक व्यंजन, व्यंजन है स्वर ये भी है, ये स्वर भी है, ये भी नहीं होगा। आगे आठ भी नहीं होगा। यहाँ पे देखते हैं इसके पहले देखिए व्यंजन है और व्यंजन के पहले क्या है एक स्वर है, बाद में क्या है एक स्वर है, पहले व्यंजन है एक स्वर है, ये हो गया और आगे कोई नहीं है। दोस्तों हमारा एक ही सही होगा ऑप्शन बी। दोस्तों ये क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 21 से 24 तक है। इन प्रश्नों के उत्तर देने के लिए नीचे दी गई सूचना को ध्यान से पढ़े। किसी लोहार के पास सोने की पांच वस्तुएं, लोहे की, लोहार के पास लोहे की पांच वस्तुएं A B C D E है, जिसमें प्रत्येक का अलग अलग वजन दिया गया है। ए का वजन बी के वजन का दुगना है, बी का वजन सी के वजन का साढ़े चार गुना है, सी का वजन डी के वजन का आधा है, डी का वजन ई के वजन का आधा है और ई का वजन ए से कम लेकिन सी से ज्यादा है। चलिए हम ई बरा, ई बराबर मान लेते हैं, ई बराबर हमारा क्या है एक्स किलोग्राम। अब इससे हम लोग बाकी सबको सॉल्व कर लेंगे। ई के बाद हम लोग क्या करें, डी बराबर क्या कहा था कंडीशन, अंतिम कंडीशन क्या था, डी का वजन ई के वजन का आधा है, तो क्या हो जाएगा एक्स बटे दो बराबर जीरो पॉइंट फाइव के जी, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे एक्स वन होता ही है। अब हम सी करते हैं, सी बराबर, सी के लिए क्या कंडीशन कहा है, सी का वजन डी के वजन का आधा है, मतलब क्या है डी के वजन कितना है जीरो पॉइंट फाइव एक्स बटे दो, ये कितना हो जाएगा? Zero point two five x kilogram. C का मालूम हो गया हमें। अब बी का देखते हैं, बी के वजन के लिए क्या कहा है? बी का वजन सी के वजन का साढ़े चार गुना है, इसका कितना है? साढ़े चार गुना, मतलब कि two zero point two five गुणे कितना गुना का? चार गुना का है, साढ़े चार गुना, zero point four point five से गुणा कर देते हैं। चलिए तो two point five, four point five, पच्चीस पच्चीस, पाँच चौक बीस, दो बाईस, दो पंच दस, दो चौक आठ और एक नौ, ये हो जाएगा पाँच दो नौ दो ग्यारह, दो अंक के बाद दो और एक तीन अंक के बाद जीरो, ठीक है, हमारा हो जाएगा एक दशमलव एक दो पाँच एक्स किलोग्राम। ए का कितना हो जाएगा? ए का वजन बी के वजन का दुगुना है, बी का वजन एक कितना है? एक दशमलव एक दो पाँच गुणे दो बराबर दो पंचे दस, दो दूनी चार एक पाँच, दो एक दो, दो एक दो, दो दशमलव दो पाँच एक्स किलोग्राम। चलिए दोस्तों अब अगला हम लोग क्वेश्चन देखते हैं, इससे ये तो हमारा बन गया है। अब क्वेश्चन देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से किसका वजन सबसे कम है? कम पूछा है दोस्तों, किसका वजन सबसे कम है? ये मान लो इनका एक हो गया, एक ये हमारे दोस्तों सबसे कम किसका है? सी का 0.25 है। सी का वजन दोस्तों क्या है? सबसे कम है, हमारा ऑप्शन जो सी होगा वो करेक्ट होगा। ई का वजन निम्नलिखित में से किन दो वस्तुओं से ज्यादा है? अब देखिए ई का वजन क्या है? एक्स किलोग्राम है, बराबर एक किलोग्राम मान लो। अब देखिए ये कम हो जाएगा और ये कम होगा, ये तो ज्यादा हो रहे हैं, बी ए और बी वाले ज्यादा हो जा रहे हैं, हमारा क्या हो जाएगा? डी और सी, मतलब सी डी क्या है वो ज्यादा है उनसे, इसका मतलब बी ऑप्शन क्या होगा हमारा उसका करेक्ट होगा। आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से किस वस्तु का वजन सबसे ज्यादा है? दोस्तों सबसे ज्यादा वजन देखो हम लोग देखे थे ए का था, देखिए दो दशमलव दो पांच एक्स किलोग्राम, तो हमारा दोस्तों ए जो होगा वो करेक्ट होगा। आगे कहा गया है वस्तु के वजन, वस्तुओं के वजन का सही घटता हुआ क्रम निम्नलिखित में से क्या है? घटता हुआ क्रम पूछा हुआ दोस्तों, देख लेते हैं। देखिए पहले क्या हो जाएगा, ए बी ई, उसके बाद D C, A B E D C. दोस्तों हमारा पहला ही ऑप्शन यहाँ पे क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा। A B E D C क्या है, घटता हुआ क्रम है। चलिए आगे क्वेश्चन देखते हैं। एक परीक्षा में एक विद्यार्थी प्रत्येक सही उत्तर के लिए चार अंक पाता है, चार अंक पाता है और प्रत्येक गलत उत्तर पर उसका एक अंक कट जाता है। यदि वह 75 प्रश्नों का उत्तर देता है तो 125 अंक प्राप्त करता है, मतलब 75 प्रश्न का उत्तर देता है और 125 अंक प्राप्त करता है। सही उत्तरों की संख्या क्या है? दोस्तों हम ऑप्शन कर लेते हैं, बहुत इजी हो जाएगा। चलिए देखते हैं, पैंतीस का गुणा अगर हम करते हैं पैंतीस गुणे चार, क्योंकि एक अंक कितना मिले, एक क्वेश्चन पे चार अंक मिलना सही होने पर, चार पंचे बीस, चार तिहाई बारह और दो चौदह, एक सौ चालीस हो जाएगा। और एक सौ चालीस में से अगर हम कितना क्वेश्चन बचेगा, घटाएंगे एक सौ पच्चीस।
एक सौ पच्चीस अगर मान लो घटाते हैं तो हमारा पाँच, ये हो जाएगा चार में से दो गया दो, पच्चीस क्वेश्चन गलत होंगे, पच्चीस नंबर नहीं दोस्तों, क्योंकि पचहत्तर क्वेश्चन हो रहे हैं, नहीं होगा। आगे देखते हैं चालीस, अगर इसको करेंगे चार से गुणा करेंगे तो हो जाएगा एक सौ साठ। एक सौ साठ में अगर हम एक सौ पच्चीस घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, एक सौ पाँच ही हो जाएगा, पांच में से जाएगा तीन। देखिए चालीस क्वेश्चन ये है, तीस क्वेश्चन इसमें जोड़े पचहत्तर, क्या हो जाएगा चालीस तीस पचहत्तर क्वेश्चन मिला करके चालीस पैंतीस हो जाएगा पचहत्तर क्वेश्चन, तब मिला के कुल कितने हो जाएगा एक सौ पच्चीस। हमारा दोस्तों ऑप्शन जो बी होगा वही करेक्ट हो जाएगा। चालीस क्वेश्चन का वो सही आंसर मिला हुआ, जिसमें से क्या उसी में से पैंतीस क्वेश्चन गलत किए थे, पैंतीस मार्क कट कर लिया गया, पैंतीस मार्क ये कट हो गया है। आंसर कितना हो जाएगा क्वेश्चन में कितने क्वेश्चन किए थे चालीस, यही हमारा हो जाएगा सही। तो दोस्तों इसी के साथ आज की हमारी क्लास कंप्लीट होती है। और अगर आपको कहीं पर भी कोई भी डाउट हो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिए और हमारा साथ देते रहिए। हमारे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।